फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आए हैं Kamal Nandlal का दैनिक राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय। पंचांग के साथ साथ आपको प्रोग्राम के लास्ट में बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटकियों में दूर करेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है गुरुवार का, तारीख है 7 अप्रैल 2022, चैत्र शुक्ल षष्ठी पर चंद्रमा वृष राशि मृगशिरा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का लकी नंबर रहेगा 8, लकी कलर रहेगा ब्लैक, लकी डायरेक्शन रहेगी वेस्ट यानी कि पश्चिम। राहु काल रहेगा दोपहर 1:58 से लेकर के दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट तक। रवि योग रहेगा सुबह छह बजकर पाँच मिनट से लेकर रात को 10:42 तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर को 11:58 से लेकर दिन में 1:58 तक। विशेष क्या है, सौभाग्य योग है, चैत्र नवरात्रि, और इस चैत्र नवरात्रि में कात्यायनी पूजन किया जाएगा। इसके साथ साथ यमुना छठ भी है, बड़ा विशेष दिन है। और हमारा जो स्पेशल उपाय है वो माता कात्यायनी से जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको घरेलू विवाद कैसे दूर होंगे, माता कात्यायनी कैसे कृपा करेंगी, पारिवारिक कलह से कैसे मुक्ति मिलेगी, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज के साथ में। कारोबारी सफलता मिलेगी, नौकरी में तरक्की मिलेगी, शिक्षकों को सहयोग देंगे, शिक्षक छात्रों को सहयोग देंगे, घर में आनंद रहेगा, जीवन साथी से मन की बातें कहेंगे। उपाय ये करें कि देवी कात्यायनी पर मोतीचूर का लड्डू, लड्डू का भोग लगाएं। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। आर्थिक लाभ मिलेगा, कड़ी मेहनत से सफलता मिलेगी, नौकरी लगने के योग हैं, माता-पिता से आर्थिक सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य रसिक रहेगा। उपाय ये करें कि पीपल के पत्ते पर चंदन लगाकर जगदम्बा पर चढ़ाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की बात करेंगे। सेहत पर ध्यान दें, सफलता के लिए कड़ी मेहनत करेंगे, घरेलू ज़रूरतें पूरे करने में हाथ तंग रहेगा, मित्र मदद करेंगे, दाम्पत्य में मजबूती आएगी। उपाय ये करें कि भगवती पर गेंदा के फूल चढ़ाएं। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। मानसिक चिंता रहेगी, कारोबार में विस्तार की योजना बनाएंगे, कारोबार को लेकर राय मशवरा करेंगे, छात्रों को भविष्य की चिंता रहेगी। उपाय ये करें कि केसर से ममहा लिखकर देवी दुर्गा पर चढ़ाएं। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। रोजगार में तरक्की मिलेगी, कामकाज सफल रहेगा, विदेश से लाभ के योग हैं, कार्य सफल होंगे, दाम्पत्य में प्रेम बढ़ेगा, प्रेमी से मुलाकात होगी। उपाय ये करें कि सिक्के पर हल्दी लगाकर भगवती पर चढ़ाएं।
छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। अर्थ क्षेत्र सुधरेगा, कारोबारी सफलता मिलेगी, छात्रों का प्रदर्शन ठीक रहेगा, मित्रों के साथ में घूमने जाएंगे, जीवन साथी कामकाज में सहयोग देगा। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर बेसन के लड्डू चढ़ाएं। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। सेहत नरम गरम रहेगी, खान पान पर ध्यान दें, साझेदार से मतभेद के योग हैं, कारोबार में समस्या आएगी, जीवन साथी के सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि पीपल के पत्ते पर कर्पूर जलाकर देवी की आरती करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। खास लोगों से मुलाकात होगी, तरक्की के मौके मिलेंगे, जीवन साथी से प्रेम मिलेगा, बच्चों के साथ में एंजॉय करेंगे, बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर केले चढ़ाकर गरीब कन्याओं में बांटें। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। व्यवहार ठीक बनाए रखें, कामकाज को लेकर मायूस रहेंगे, काम का दबाव रहेगा, ज़्यादा व्यस्तता रहेगी, परिवार के लिए समय निकालना कठिन होगा। उपाय ये करें कि देवी कात्यायनी पर दूध शहद का भोग लगाएं। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे। मन में ताजगी आएगी, काम में सहयोगियों की मदद मिलेगी, कारोबारी यात्रा के योग हैं, प्रेम जीवन सुखद रहेगा, परिवार के साथ में घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि शुद्ध घी में हल्दी मिलाकर भगवती के सामने दीपक करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सारे काम पूरे होंगे, जीवन शैली में पॉजिटिव बदलाव आएंगे, लिए हुए फैसले तरक्की में अहम भूमिका अदा करेंगे, बकाया पैसा आपको वापस मिलेगा। उपाय ये करें कि देवी कात्यायनी पर मौली चढ़ाकर कलाई पर बांधें। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। सेहत ठीक रहेगी, तरक्की के मौके मिलेंगे, दफ्तर का काम जल्द निपटाएंगे, रिश्ते सुधारने का प्रयास करेंगे, शिक्षक जो है छात्र जो है शिक्षकों से खास सलाह लेंगे। उपाय ये करें कि देवी दुर्गा पर गुड़ चढ़ा चढ़ाकर गरीब बच्चों में बांटें। तो चलिए अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो घरेलू विवाद दूर करेगा। देखिए खास दिन है, षष्ठी है और इस दिन देवी कात्यायनी के पूजन का विधान है और खास क्या है, रवि योग भी है और यमुना छठ भी है। कात्यायनी को परिवार की देवी माना जाता है, विवाह की देवी माना जाता है। तो ऐसे में क्या करें, देवी कात्यायनी का पूजन करें और देवी कात्यायनी पर गुड़ चने का भोग लगाएं और ये भोग लगा हुआ जो गुड़ और चना है ये पीली गाय को खिला दीजिए। और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप कीजिए। मंत्र है ओम पट्टांबर परिधानाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, घरेलू विवाद निश्चित समाप्त होंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहें आप ही का अपना चैनल कमल नंदलाल। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।